गुड़ IMC ब्रेंग्स मैं तो बहुत स्वस्थ हूं मज़े तो कोई बीमारी नहीं है मतलब मुझे तो छीद की नहीं आती है फिर मुझे समझ मी नहीं नहीं आ रहा ह। मैं यह आपके IMC के प्रोड़क्स क्यों लूँ अभी तो मैं बीमार नहीं अभी तो मेरी उम्र 20 साल की है, अभी तो मैं बहुत जवान हूँ, अभी तो मेरी मुझे कोई प्रब्लम नहीं है, फिर मैं तुलसी, हल्दी, हिमालेन, मेरी, एलो जोती, प्लस, एलो डेंटल, स्पिरुलिना, ट्रू हेल्थ, प्यारी, सहेली, क्योलू, I am sure ये सवाल आपके स concept मैं आपको बता दू, क्योंकि बच्पन से हमको सिखाया गया है, कि जब हम बीमार पढ़ते हैं, तो हम डॉक्त के पास जाते हैं, लेकिन सुष्थ रहने के लिए, हम किस डॉक्त के पास जाए, ये हमें नहीं इसिखाया गया, तो friends मैं आपको बता दू, आप क्या चाहते ह आज आप investment छोटी मोटी investment अपने health पे करना पसंद करोगे या कल उटके लाखों का spend करना चाहोगे अपनी health को बचाने के लिए अपनी जान को बचाने के लिए अपनी health को वापस regain करने के लिए आप लाखों रुपया खर्च करने में ज़्यादा believe करते हो या आज चंद दो-पाच हजार रुपया अपने शरीर पे डालने से आने वाले समय का लाखों रुपया बचाने में ज़्यादा है prevention या क्योर आप सुनते हो ना prevention is always better than क्योर तो prevention पे आप काम कर रहे हो या आप क्योर क्योर यानि कि आप जब बीमारी होने के बाद आप डॉक्टर के पाश जाना ज़्यादा ज़रूर समझते हैं तो एक चीज और मैं आपको बता दू control versus क्योर हम अकसर कहते हैं आपकी diabetes आपकी blood pressure आपकी thyroid आपके एवल गोली लेके control कर रहे हो लेकिन क्या आपका मकसद control करना था या उस बीमारी को जड़ से खताम करना था यह बात आपको समझ में आ रही है maintenance आप maintenance पर बिलीव करते हो या कहते हैं न हस्पताल में जाके अपनी health को regain करने में जादा बिलीव करते हो आज अपनी जो health है उसको मैं वैसे ही as it is maintained हो हमने देखा होगा कई लोग आपको दिखेंगे यहां पर आपको society में साथ सतर साल के हो गया लेकिन आज भी fit है हम अक्सर बोलते हैं क्या maintained है यह वैक्ति यह लेड़ी कितनी maintained है यह वैक्ति कितना maintained है सेम प्रकार में जिस प्रकार आप एक गाड़ी जब showroom से निकलती है आप उसको properly maintain करते हो हम अक्सर कहते हैं गाड़ी के अंदर बैटके वाह क्या गाड़ी maintain की है तो friends गाड़ी maintain करने के लिए उसके हमको वक्त वक्त पे servicing पे ध्यान देना होता है हर 2-3 महिने में जाके उसका carbon, उसका filter, उसके oil filter यह सब हमको cleaning कराना पड़ता है अगर आज हम हमारी human body की बात करें वक्त वक्त पे वक्त वक्त यानि कि हर दो महिने तीन महिने में आपने इस शरीर रूपी गाड़ी गाड़ी वर्सिस बॉड़ी में अक्सर कहता हूं अगर ये बॉड़ी को वक्त वक्त पे गराज गराज का मतलब यह नहीं है जिसे आप गाड़ी को गराज में लेके जाते हो आज आज आपको होता है preventive wellness जिसको हम कहते हैं servicing आपके body की वही servicing का concept आपको समझ में आ रहा है उसी के लिए स्वस्त रहने के लिए आपको products लेना अनिवार रहे है क्यों अनिवार रहे हैं क्योंकि सालों पहले जो चीज हमको खान पान से मिलती थी वो हमको आज नहीं मिल पा रही है this is the reason कि मैं अगर तुलसी पीता हूँ हल्दी पीता हूँ हिमालेंबेरी पीता हूँ तो इसलिए नहीं के मुझे कोई बीमारी है बलकि इसलिए ताकि मुझे कोई बीमारी ना हो मैं आज तुलसी बचाओ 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 प्रिवेंशन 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 आज आपकी आँखे बहुत सुन्दर हैं आप अच्छी तरह से देख पा रहे हो लेकिन आप उसको दिन रात उसको टीवी देखके उसको mobile देखकर उसको खराब कर रहे हो आखों की देख भाल maintenance के लिए एलो जोती प्लास जोडों की problem है जोडों को maintain करने के लिए आपको pain away cald tablet maintenance maintenance हाट 24 घंटा आपका निरंतर चलता रहता है लगातार stress, blood pressure, diabetes, obesity, thyroid ये जो उसकी wear and tear जहलता है heart strong tablet तो फ्रेंट जितनी भी चाहे हिमालिन बेरी की बात करो एलो वेरा की बात करो तुलसी हल्दी जितने भी products है वो आपको इसलिए लेने है ताकि आप एक स्वस्थ शरीर बना सको आपका एक health maintain रहे तो choice आपकी है आज maintenance के लिए आप कुछ पैसे खर्च करना पसंद करते हो या आने वाले समय में गराज याने कि हस्पताल में जाके लाखो रुपया कोरोना ने हमको बता दिया है कि कोरोना में आज हमने केवल तुलसी हल्दी और कोई काढ़ा अगर हम पी जाते हैं तो हम लाखो रुपय के हस्पताल के खर्चे से बच जाते हैं तो friends यह उम्मीद करता हूँ या आपको स हो जाती उसके बाद हम उसमें इंजिन वाई वगर डालते हैं उसको न्यूट्रिशन देने के लिए सेम वे में हमारा डी टॉक्स जब आप कर लेते हो शरीर में से अपने कच्छना गंदगी वगर निकाल देते हो एलो वेरा वगर पी के गंदगी निकालने के बाद में उसके बाद में जब आपको नरिश्मेंट लेते लेते उसके बाद केवल मेंटेन करना है अगर आपने ये तीन स्टेप्स को फॉलो कर दिया दुनिया में आपको आने वाले समय में जैसे मैं अकसर एक बात कहता हूँ कि आज हम पहले की जमाने में लोग ज्यादा जीते थे एना लोग बहुत ज़्यादा जीते थे और मौत तुरंट आती थी छटके में लिव लॉंग डाइशॉट और आज क्या हो रहा है टुड़े वियर लिविंग शॉट बट वियर डाइंग लॉंग दस साल से हस्पताल में बीस साल से हस्पताल में तो यदि आप ये लिव लॉंग और डाइशॉट वाला कंसेट को समझना चाते हो या समझ रहे हो तो आज से ही IMC के प्रोडक्स लेना शुरू करिये क्योंकि ये प्रोडक्स आपको इसलिए नहीं खाने क्या आपको बीमारी है बलकि इसलिए खाने ताकि आपको आने वाले समय में भविश्य में कोई बीमा बीमारी होने के बाद आपको डॉक्टर के पास जाना ये पता है लेकिन यदी आपको स्वस्थ रहना है किस डॉक्टर के पास जाना ये समझ में नहीं आ रहा तो उस व्यक्ति से मिलिएगा जिसने आपको ये वीडियो बेजा है वो आपको बताएगा कि यदि आपको स्वस्त रहना है आपको को बालों को आपके जोडों को आपके हार्ट को आपके किट्णी को आपके लिवर को आपके sexual system को fit रखना है तो IMC में कौन से कौन से प्रोडक की क्या है एक औरन ऑज था करे आपके य।